जैहिन दोस्तों, दोस्तों जै आर्ट क्लासेज में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए शौंदरी सास्त्र और कलागत तत्वों से संबंदित ये वीडियो नमबर 6 लेके आया हूँ जिसमें मैं आपको बहुत important question बताऊंगा और ये question कलासे संबंदित किसी ना किसी exam में पूछे जा चुके हैं बहुत सारे question इसमें net के भी हैं जो कई बार net के exam में पूछे जा चुके हैं ये वीडियो यूपी टीजिटी पीजिटी कलासे संबंदित जो भी exam अभी होने वाले हैं सभी के लिए बहुत important है तो आयो दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू करते हैं question number 214 सीतल से उश्ड रंग की सही क्रम लिखे तो सीतल का मतलब होता है ठंडा और उश्ड गर्म तो यहाँ पर सीतल से उश्ड मतलब ठंडे से इस्टार्ट करना है तो यहाँ पर नीला हरा किर्मिजी सिंदूर यह राइट एंसवर है तो राइट एंसवर सी हो जाएगा question number 215 कथन ए आकरित सिल्प के सतह पर पोत जीव की समवेदना निर्माड करता है तो यह सही है कारण आर सिल्प कारों ने इसे पोत को एक नई तकनिक के रूप में देखा जो सिल्प नए रूप से बनाने में सहायक होए यह भी सही है तो राइट एंसवर ए हो जाएगा ए आर दोनों सही है question number 216 निमलखित को मिलाईए तो पी का जो है या पाई का इसको कहीं कहीं पे लिखा होता है तो यह रेखा की लंबाई मापने की काई है font जो है यह type का एक प्रकार है hue जो है रंग से संबंदित है और texture जो है सतही गोड तो इस तरह से right हो जाएगा question number 217 भारती संबंदरे सास्तर में ध्वनिश सिध्धान्त का प्रतिपादक कौन है तो भारती संबंदरे सास्तर में ध्वनिश सिध्धान्त के प्रतिपादक है आनंद वर्धन यहा पे right answer A हो जाएगा इन्होंने एक बुक लिखा है ध्वन्या लोग कभी कभी question पूछा जा सकता है कि ध्वन्या लोग के लेखा कौन है आनंद वर्ध question number 218 सिरे पर्दू किस माध्यम से मूर्ति धालने की तकनीक है तो यह धातु धलाई की एक प्रकिया है तो right answer C हो जाएगा question number 219 आरोही क्रम में सही काला नुक्रम चुनिए आरोही का मतलब है बढ़ते हुए क्रम में तो यहाँ पर जो है bomb garden, heagle, croche और fried तो यह right answer A हो जाएगा question number 220 इंद्रधनुस के रंगों का सही क्रम पहचानिये तो इंद्रधनुस के रंगों का सही क्रम सबसे पहले आप यह सूत्रयाद रखिए बैनी, आह, पी नाला यह सात रंग होते हैं जो की इंद्रधनुस rainbow के यह सात रंग है तो इसमें बैगनी, आस्मानी, नीला, अहरा देखें बैनी, बैगनी के बाद यह रंग आना चाहिए यह नीला उसके बाद आस्मानी, उसके बाद हरा तो right answer यहाँ पर D होगा question number 221, कौन से पस्चमी दार्षनिक ने कहा कि कला अनुकरण है और सत्य से दोहरी दूर रहती है, तो यह सुकरात ने कहा है right answer A हो जाएगा, question number 222, निमलिखित को सुमिलित कीजिए तो अनुकरण का जो है सिधान किस ने दिया है, अरस्तुने कला संप्रेशड है, किसने कहा है, लिव टॉलस्तायन है, चित्र सूत्र अब देखे यहाँ पर चित्र सूत्र के लेखक नगनजीत नहीं है, चित्र सूत्र के लेखक नारायन मुनी है नारायन मुनी लेकिन यहाँ नगनजीत दिया है नगनजीत यह है चित्रलक्षड चित्र लक्षड यह चित्रलक्षड के यह लेखा का नगनजीत भैजीत हर स्चरित के लेखा का बार्वट तो इस तरह से यह राइट हो जाएगा question number 223 चित्रकारी में तैल रंग का उपियोग पहली बार कहां किया गया तो हलेंड में किया गया था नीदर लेंड तो राइट अंसवर सी कोस्चन नंबर 224 भारती ग्रंथों का सही कालानुक्रमिक अनुक्रम बताईए तो यहां पर जो है सबसे पहले विश्डु धर्मोत्तर पुराड तो विश्डु धर्मोत्तर पुराड के लेकर कौन है मारकंडे मुनी मारकंडे मुनी मारकंडे मुनी और कामसूत्र वादस्यान जयमंगला यह सोधर पंडित और कादमरी बाड़भट तो इस तरह से राइट आंसर बी होगा कोशन नमट 225 निमनांकित ग्रंथों को लेखकों के साथ सुमलित कीजिए तो नगनजीत जो है इन्होंने चित्र लक्षड लिखा है चित्र लक्षड या चित्र लक्षड आ कहीं कहीं लिखा हुआ तो इसके लेखक यह है और चित्र सूत्र के लेखक जो है नारायन मुनी जैदेव द्वारा गीत गोबिन लिखा गया वात्सयान ये कामसूत्र ये तरह हुआ कामसूत्र लिखे हैं और वारा महिर व्रियस संगीता के लिखा इस तरह से राइट हो जाएगा कोशन नमबर 226 सुजान लेंगर कौन है तो सुजान लेंगर जो है एक सौंदर सास्त्री है तो राइट अनसर डी हो जाएगा कोशन नमबर 227 च्छै व्रिद्धि पर चर्चा वाली प्राचीन कृति का नाम बताईए तो यह है नाटे सास्त्र में चर्चा की यह है तो नाटे सास्त्र के लेखक कोन है भरत मुनी चित्रसूत्र के लेखक नारायन मुनी और समरांगर सुत्रधार राजा भोज और कामसूत्र वात्सयान कोशन नमबर 228 Transformation of Nature in Art नामकुस्तक के लेखक कौन है तो यह आनंद कुमार स्वामी द्वारा लिखा गया राइट अंसर बी हो जाएगा कोशन नमबर 229 अभिकत्र बहरती रस सिधानत में 19-17 नाटे शास्तर में भरत मुनी द्वारा वरडित आठ रसों के अत्रिक्त था और यह अभिनावगुप्त द्वारा प्रतिपादित किया गया था तो यह सही है देखें यहाँ यह अभिनावगुप्त के द्वारा हो जा गया था नवारस कौन सर था सांतरस और भरत मुरी ने आठ रसो का वरण किया था कारण आर अभीनव गुप्त का मानना है कि जब मन सभी भावनाओं से परे जाता है तो यह शांति में रहता और यह मन की अवस्था भी है जिसे सांतरस के रूप में परिभासित किया जा सकता है तो इस तरह से राइट एंस्वर ए हो जाएगा ए आर दोनों सही है कोशन नमबर 230 विपरीत काला अनुकरम में सही अनुकरम का चैन कीजिए तो यहां पर जो है सबसे पहले आएगा हीगिल उक्सबास सिगमन फ्रैट क्रोचे रोजर फ्राई राइट एंस्वर डी कोशन नमब 231 प्लास्टर आप पेरिस किस्से बनता है तो यह जीपसम राइट एंस्वर हो जाएगा कोशन नमबर 232 निमलिखित का मिलान कीजिए तो हीगल जो है दंडात्मक सिध्धान क्रोचे जो है अंतह प्रग्या अरस्तु जो है अनुक्रण का सिध्धान और बामगाटन सौंदर शास्त कोशन इस तरह से सही हो जाएगा कोशन नमब 233 यह किस ने कहा था कि कला एक महतपूर विधा है तो यह कलाई वेल ने कहा था तो राइट एंसर सी हो जाएगा कोशन नमब 234 अभी कथन एक कला की प्रकृति जटिल है यह सही है काराड आर्कियों की कला समसामाईक समाज के मानसिक परिवेश से उत्पन्न होती है जहां प्रतेक व्यक्ति को अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता होती है तथा हर की अपनी संबेदन सीरता होती है तो यह भी सही है तो राइट एंसर ए हो जाएगा ए आर दोनों सही है कोशन नमबर 235 निमन लिखित पदों तथा पेंटिंग मीडियम्स को सुमिलित कीजिए तो हलके से गाढ़े की ओर मतलब light to dark तो यह हम जलरंग में कारे करते हैं गाढ़े से हलके की ओर मतलब dark to light तो यह तैलरंग में कारे किया जाता है चिपकाना कोलाज पेपर के छोटे टुकडों को चिपकाया जाता है एचिंग यह ग्राफिक से संबंदित है तो इस तरह से right हो जाएगा question number 236 अदभूत रस का कौन सा रंग है तो अदभूत रस का रंग क्या है पीला right answer D हो जाएगा question number 237 अभी कथन A ललित कलाओं में प्रतेक रचना के लिए कलपना, अब्स्ट्रेक्शन और अव्वेंजना का समुचित सन्योजन है आउश्यक है कारण R कलास रिजन में कलपना बिम्ब के निर्माण में सहायक होती है अब्स्ट्रेक्शन का संबंद रूप की रचना से है तथा अव्वेंजना भाव से संबंदित है तो यह सही है तो यहाँ पर राइट अन्सवर B हो जाएगा A, R, दोनों सही है यहाँ पर कोशन नमबर 238 अभीकथन A द्रिष्ट की सत्ता, परसिस्टेंस आफ विजन इस बात की व्याख्या करती है कि तीव रगति से सिलसेले वार ढंग से दिखाई जाने वाली छबियों को मानव की आँख चलचितर के रूप में ग्रहण करेगी तो यह सही है कारण R द्रिष्ट की सत्ता, फ्लिप बुक से प्रियुक्त एक द्रिग विशय है तो यहाँ पर यह भी राइट है तो राइट एंस्वर A हो जागे यार दोनों सही है कोश्चन नमबर 239 अभी कथन A ड्राइब ब्रस संघात विद का प्रियोग जल रंग और तैल रंग चित्रण में होता है तो यह सही है कारण R ड्राइब ब्रस संघात सत्ता पर विशेज प्रकार के टेक्सचर उत्पन करते है तो यह भी सही है तो राइट एंस्वर हो जाएगा A, A, R दोनों सही है कोश्चन नमबर 240 अभी कथन A रंग चक्र के संदर्भ में त्रिती रंगों को अनुरूपी रंगों से भी संदर्भित किया जाता है तो यह सही है कारण R रंग चक्र के संदर्भ में त्रितीयक रंग प्राथमिक तथा दूतीयक रंगों के बीच में इस्थित होते है यह भी सही है तो राइट एंस्वर A हो जाएगा A, R दोनों सही है कोश्चन नमबर 241 अभी कथन A आरेखन समस्त द्रिश्चे कलाओं का आधार भूत घटक है यह सही है कारण R क्यों की इसके बिना रूप और छवी नहीं बना जा सकती यह भी सही है राइट एंस्वर A हो जाएगा A, R दोनों सही है कोश्चन नमबर 242 अभी कथन A वास पेंटिंग में रंग सदयों कोमल और सुक्ष मुहते है यह सही है कारण R क्यों की पानी के द्वारा धुलने से अत्रिक्त ठोस रंग निकल जाते हैं तथा केवल रंगों की पारदर्सी आभा सता पर बच जाती यह भी सही है राइट एंस्वर A हो जाएगा यहार दोनों सही है क्वेश्चन नमबर 243 पस्चमी संदरे सास्त्र पर कारे करने वाले दार्शनिकों को काला नुक्रम मानुसार चुनिये तो यहां पे राइट एंस्वर जो हो जाएगा दी अरस्तू सेंट अगस्टीन क्रोचे क्लाइवेल राइट एंस्वर D क्वेश्चन नमबर 244 अभी कथन A प्राथमिक एवन दुतियक रंग के मिस्रण से तृतियक रंग बनते हैं तो यह सही है कारण आर जिसके कारण तृतियक रंग दो शब्दों के नाम जैसे नीला हरे, लाल बैगनी और पीला नारंगे तो यह भी सही है तो यहां पर राइट जो एंस्वर होगा A, R, दोनों सही है दोस्तों यहां पर यह उपर जो अप्षन दिया है वो दे दिया है तो यह गलत यहां पर तो यह अप्षन सही हो जाएगा कोश्चन नमबर 245 सौंदर सास्त्रियों एवं उनके द्वारा प्रतिपादि सिधानतों को सुमिलित कीजिए तो क्रोचे ने थियोरी आफ इंट्यूशन अरस्तु थियोरी आफ एमिटेशन टलस्टाय थियोरी आफ कम्मुनिकेशन और कॉलिंग बूड थियोरी आफ इमेजिनेशन तो इस तरह से राइट हो जाएगा कोश्चन नमबर 246 अभी कथन ए ग्रेफाइट पैंसिलों की तुलना में रंगीन पैंसिलों के लिखे को मिटाना ज्यादा कटिन होता है कारण आर्कियों की रंगीन पैंसिले क्ले चिकनी मिट्टी और उन रंग द्रव्यों पिगमेंट्स के मिस्रर से बनी होती है जो गोट के साथ इकठे बधे होते हैं और कई और हाई प्रेस्ट वैक्स में भीगे होते हैं तो ये भी सही है तो राइट एंसर ए हो जाएगा ये यार दोनों सही है कोश्चन नमबर 247 247 अभी कथन ए पारंपरिक भारती चित्रकला ने एतिहासिक विसेवस्तु का परिहार किया और धार्यम की विसेओं पर अपना ध्यान के अंद्रित किया तो ये सही है कारण आरक्यों की उस काल में सांस्कृतिक अविव्यक्ति का मातर निर्धार कारण कारक जो था वो धर्म था तो ये सही है तो ए आर दोनों सही हो जाएगा ओप्सन ए सही है कोश्चन नमबर 248 अभी कथन ए प्रतिस्ठापन कला स्वयम को चित्रकला तक ही सेमित नहीं करती तो ये सही है कारण आरक्यों की प्रतिस्ठापन कला की एक ही कृत में मूर्थ अव्यक्ति के सभी रूपों को समाहित करने के संभावनाओं का उपियोग करती है तो ये भी सही है, राइट एंस्वर, यहाँ पर A हो जाएगा, A-R दोनों सही है, कॉश्चन नमबर 249, कामसूत्र की उस टीका के सडंग, जिसमें सडंग का वरण है, टीका कार्थ है, तो सडंग का वरण जो है, यह जैमंगला जो पुस्तक है, उसमें है, और जैमंगला किस के द्वारा लिखा गए, या सोधर पंडित के द्वारा, जिसमें कला के 6 अंग बताये गए, जिबी कामसूत्र के लिखा कौन है, वात्सयायन, और इसमें 64 कलाओ के बारे में बताया गया, कोस्चन नमबर, कोस्चन नमबर 250, सही कालानुक्रमिक अनुक्रम का चैन करें, तो यहाँ पर जो है, वाम गार्टन, हीगल, क्रोचे, सुजान, लेंगर, तो राई टान्सवर, यह हो जाएगा, कोस्चन नमबर 251, अभी कतन, ए फ्रेसको सेको की तुलना में फ्रेसको बुनों में ज्यादा, रंग ज्यादा टिकाव होता है, तो यह सही है, तरक आर्ख्यों की फ्रेसको बुनों सुष्क प्रक्रिया है, जबकि फ्रेसको सेको सीधे गीले प्लास्टर में किया जाता है, तो यह गलत है, देखें क्यों, क्योंकि फ्रेसको बुनों जो होता है, यह गीली भीत्ते पर होता है, और जबकि सेको जो है ये सूखे पर होता है तो यह गलत हो जाएगा तो यहाँ पर राइट अंसवर बी हो जाएगा ए सही आर गलत है question number 252 निमलिखित में से कौन सी पुस्तक में केवल भारती वास्तुकला का उले किया गया है तो यह आश्टा ध्याई में किया गया है तो यहाँ पर राइट अंसवर ए हो जाएगा और आश्टा ध्याई के लिखक जोन है पाड़ी नहीं पाड़ी नहीं question number 253 अनुकरण के लिए प्लेटो के रिपब्लिक में प्रियुक्त मूल सब्द क्या था तो यहाँ पर राइट अंसवर जो है मिमेसिस है लेकिन कहीं कहीं पर हमें रेपेटीशन भी देखने को मिलता है लेकिन यहाँ पर राइट अंसवर डी मिमेसिस question number 254 मिट्टी को कौन सी सामागरी शक्ति प्रदान करती है दोस्तो यहाँ पर यह हस्क लिखा है कहीं कहीं पर राइट अंसवर जो है हस्क दिया है लेकिन जहां तक हमने पढ़ाया हमें पता है कि ग्रोग मिट्टी को मजबूती किसे प्रदान होता है ग्रोग से तो सब्सक्राइट 55 निमलकित ग्रंतो का सही कालक्रम चुनिए तो यहां पर जो है अस्ता ध्याई हो गया है उसके बाद विश्डु धर्मोतर पुराड फिर हर्चरीत फिर कामशुद तो अस्ता ध्याई के लिकर कोन है पाड़ी ने और विश्डु धर्मोतर पुराड मुनी और हर्चल बाढ़भट और कल्पसुत्र वादस्यान तो इस तरह से राइट अंसर डी हो जाए हो कोश्चन नमर्ट 256 अभी कथन ए कल्पना सीलता कला के स्रिजन का अनिवार्य तत्व है तो यह सही है कल्पना सीलता मस्तिस्क की ऐसी विशिष्टता है जो विचारों और भावनाओं को द्रिश्य बिम्बो में रूपांतरित करती है तो यह भी सही है तो राइट अंसर यह हो जाएगा यह यार दोनों सही है कोश्चन नंबर 257 निमलिखित को सुमिलित कीजिए तो लिंसीड ओल यह चितरकला में प्रयोग किया जाता है तैल चित्रड में और पैंटिंग में रेजिन जो है यह इंजन lookingima से संबन धित है ग्रॉप जो है यह सिरमेक से संबन धित है पतिना जो है धातु मूर्तिकला से संबंदित है तो इस तरह से right हो जाएगा question number 258 impasto टक्निक किस से संबंदित है तो ये चित्रकला से संबंदित है तो right answer ए हो जाएगा दोस्तो मैं आपको बता दू impasto टक्निक क्या होती है मोटे मोटे जो रंग लगा जाते है उसे impasto टक्निक करते है मोटे रंग लगाने की टक्निक को हम impasto करते है question number 259 जल आभा का परभाव प्राप्त होता है तो ये रेजिन से प्राप्त होता है तो right answer ए हो जाएगा question number 260 दृष्य बोध के गेश्टाल्ट मनो विज्ञान का जनक कौन है तो max वेर्दी मर है तो यहाँ पर right answer C हो जाएगा question number 261 काल क्रमानु सार पस्चमी दारसनिकों के निम्न क्रमों से सही क्रम का चैन करें तो यहाँ पर जो right answer है वो है B question number 262 संस्कृत सूत्र के काल क्रम के आधार पर सही क्रम को चनिया तो यहाँ पर रूप भेद प्रमाड यहाँ पर प्रभाव नहीं यह प्रमाड लिखा है रूप भेद प्रमाड भावलावड योजनम साद्रिश वडिका भंग तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि हीगल का जो समय है यह है 1770 1770 यह हीगल का समय है और यह क्रोचे है क्रोचे का जो समय है 1866 1866 जार्ज संतायना का जो समय है 1863 और जार्ज संतायना का समय है 1905 तो इस तरह से यह राइट होगा लेकिन हीगल के बाद यह जार्ज संतायना का समय है तो इस तरह से राइट हो जाएगा हीगल जार्ज संतायना क्रोचे और जा पालसात्र प्राइट आंसर बी हो जाएगा कोश्चन नमबर 264 अभी कथन ए भारती संदर सास्त में अभिनव गुप्त ने नवे रस की खोच की तो यह सही है और नवा रस कौन सा था सांत रस था तरक आर्कियों की उन्होंने यह संकल्पना की की मस्तिस्क एक समय में अपने आपको भावनाओं के तनाव से मुख रखता है और शांत में विश्राम करता है तो यह भी सही है तो राइट एंसर ए हो जाएगा ए यार दोनों सही है कोश्चन नमबर 265 कोश्चन नमबर 265 अभी कथन ए हिगेलियन त्रई में थीसिस दोस्तों मैं आपको बता दूँ कोश्चन नमबर जो 264 है इसमें मैं आपको इस वीडियो में यही तक बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा तो दोस्तों यद हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज्यादा ज्यादा लाइक सस्क्राइब और सेर करें हमारे यूटूब चैनल पर कमेंट करके बताएं का आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तो इसी प्रकार से विजुल आठ से संबंदित इंपोर्टेंट वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा धन्यवाद दोस्तों